Hello friends, welcome to Archana creation. देखिए, आज मैं आपके लिए एक आ, ये गर्ल्स के लिए कहिए या बॉयज़ के लिए, दोनों के लिए सेम पैटर्न है इसमें। ये मैं sweater लेके आई हूँ। ये sweater मेरा सिक्स टू सेवन इयर्स के बच्चे के लिए है। तो ये sweater में जो मैंने बिनाई डाली है उसका लिंक मैंने ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दिया है और इसमें भी बताया है। round neck का मेरा sweater है। तो ये sweater कैसे बनाना है, चलिए आज की वीडियो में आपको मैं यही बताने जा रही हूँ कि ये sweater मैंने कैसे बनाया है। ये देखिए, इस sweater की स्टार्टिंग मैंने सेवेंटी फंदों से करी, बॉर्डर में मैंने सेवेंटी फंदे डाले और फिर ये बारह से तेरह सिलाइयों का ये बॉर्डर बनाया, ये ब्लैक कलर का। फिर आ, इसमें चार सिलाइयाँ यानी कि दो सीधी दो उल्टी मैंने इसमें फिरोजी कलर से बनाई और फंदे बढ़ाते बढ़ाए। ये फंदे हमारे जो बढ़ाए हैं सेवेंटी सेवन फंदे हो गए और फिर ये मैंने पैटर्न ऐसे डाला, कलरफुल पैटर्न डाला। और अब यहाँ से इसके ऊपर कैसे हमको ये बिनाई बनानी है फिर से यहाँ पे बना के बताऊंगी मैं। ये देखिए, मैंने इसमें इतना बनाने के बाद मैं डिजाइन बनाना इसलिए बताती हूँ जिससे पूरा मेरा डिजाइन का लुक इसमें आपको क्लियरली दिखे। तो जो डिजाइन मैं यहाँ से स्टार्ट करूंगी जैसे वैसे ही एज it is मेरा यहाँ से स्टार्ट होता है। बहुत से व्यूअर्स की डिमांड रहती है कि मैंने बीच से बताया तो स्टार्टिंग से कैसे बनेगा, तो सेम प्रोसेस होता है। जैसे कि मैं अगर कोई भी बिनाई बीच से बताती हूँ तो उसको स्टार्ट करने का तरीका सेम बॉर्डर के बाद वैसे ही रहता है, इसीलिए मैं इसको बीच से बनाना स्टार्ट करती हूँ क्योंकि आपको पूरी बिनाई का लुक फाइनली दिखे कि कैसे बन के ये आता है। तो चलिए बिनाई बनाना यहाँ से स्टार्ट करते हैं। देखिए, यहाँ से अब जो कलर लगाना है, यहाँ से मुझे येलो कलर का फिर से रिपीट करूंगी। नीचे हमारा येलो से स्टार्ट है तो अब ऊपर यहाँ पे हमारा फिर से येलो स्टार्ट होगा, तो यहाँ से येलो कलर अटैच किया। इस बिनाई में स्पेशली हमारा आ, सबसे अच्छी बात यह है कि एक बार में एक ही कलर चलता है, दो कलर हमें नहीं यूज करने पड़ते हैं। तो देखिए, सबसे पहले तो हमने जो मेरा आ, येलो कलर है उससे मैंने यहाँ पे पांच फंदे येलो बिनेंगे, एक, दो, तीन, चार और ये पांच। पांच हमारे येलो हो गए। एक फंदे को बिना बिने सिलाई पे ऐसे ही स्लिप करा लेंगे। फिर पांच हमको येलो बिनने हैं, एक, दो, तीन, चार और पांच। इसी तरीके से पांच हमको बिनने हैं और एक फंदा हमारा बिना बिने सिलाई पे उतार लेना है। इस बिनाई में जैसा हम सीधा बिनते हैं वैसे ही हमको उल्टी साइड पे बिनना है, बस सीधे फंदे को उल्टा बनाना है और जो फंदा मैंने बिना बिने लिया हुआ है उसको बिना बिने लेना है और सीधे फंदे को उल्टा बनाते हुए पूरी उल्टी सिलाई कंप्लीट करनी है। तो इसमें मैं सीधी सिलाई ही इस तरह बताऊंगी और उल्टी सिलाई हमारी एज it is रहेगी, इसलिए उसको बताने की मुझे लगता है कि आवश्यकता नहीं पड़ेगी, आपको ये बिनाई ऐसे ही समझ में आ जाएगी। तो ये फर्स्ट रो राइट साइड की हम ऐसे ही कंप्लीट करते हैं। पांच फंदे येलो बनाएंगे और एक फंदे को बिना बिने सिलाई पे स्लिप कराएंगे।
ये देखिए, पाँच हमने बिने, एक बिना बिने लिया तो फ़र्स्ट रो हमारी राइट साइड की ये ऐसे ही कंप्लीट होगी। और उल्टी साइड पे, जैसा कि मैंने पहले ही बताया कि सारे फंदे जो येलो हैं वो उल्टे बिने जाएँगे और जो बिना बिना फंदा है उसको सिलाई पे स्लिप करा के ऐसे ही पूरा कंप्लीट करेंगे। तो ये सीधी और उल्टी सिलाई ऐसे ही कंप्लीट करते हैं। ये देखिए, इस पे सीधी और उल्टी सिलाई कंप्लीट करी। ये देखिए, पाँच हमने इसमें येलो बिने और एक उतारा। इसी तरीके से उल्टी साइड में पाँच उल्टे बिने और फिरोजी वाले फंदे को ऐसे ही बिना बिने सिलाई पे स्लिप कराते हुए पूरी रो कंप्लीट करी। अब अब इसमें येलो, एक बार मैंने येलो उनसे बिना बिना है तो अब मेरा नेक्स्ट कलर इसमें फिरोजी लगेगा। तो अब देखिए, इसमें हमको फिरोजी बनाने के लिए पहला फंदा येलो वाले को बिना बिना सिलाई पे लिया और यहाँ से अब तीन हमारे इसमें ये हमारे ब्लू कलर से हो जाएँगे। एक, दो और ये तीन। तीन ब्लू हो गए। येलो को फिर बिना बिना सिलाई पे ले लिया। इस वाले ब्लू को जो मैंने उतार रखा था इसको बिना फिर एक ही उतार लिया और ये पाँच जो येलो थे इसमें से आगे पीछे का फंदा उतारेंगे और बीच के तीन फंदों को ब्लू कलर के बनाएँगे। इसको फिर उतारा, एक ब्लू, एक उतारा और तीन हमारे इसमें येलो हो जाएँगे। फिर एक फंदे को स्लिप करा लिया येलो को, फिरोजी वाले को बिना एक स्लिप कराया और तीन हमारे इसमें ब्लू कलर के हो गए। एक उतार लिया, एक बिना, फिर एक उतारा और तीन हमारे ये ब्लू हो जाएँगे। इसी तरीके से हमको ये राइट साइड की रो कंप्लीट करनी है। ये देखिए हमारा ऐसे बन के दिखेगा ये। ये जो हमारा बॉक्स बना था इसमें आगे और पीछे का येलो फंदा उतारेंगे और बीच के तीन फंदों को हम ब्लू बनाएँगे और जो पहले ब्लू उतार रखा था इसको बिनना है। तो एक आ, आ, हमारा उतारेंगे, तीन बिनेंगे, एक उतारेंगे, फिर एक उतारेंगे, एक एक बिनेंगे, एक उतारेंगे, तीन बिनेंगे, एक उतारेंगे, एक बिनेंगे, एक उतार लिया, फिर तीन बिना। ये देखिए कुछ इस तरीके से दिखेगा। इसी तरीके से हमको इसमें उल्टी रो भी कंप्लीट करनी है। बिने हुए फंदे को बिनना है, उतारे हुए फंदे को उतारना है। तो सीधी और उल्टी रो ऐसे ही कंप्लीट करते हैं। ये देखिए फिर सीधी और उल्टी सिलाई कंप्लीट करी तो हमारा ये ऐसे बॉक्स जैसा बन के दिखने लगा। इसमें ऐसे बॉक्स दिख रहा है, ऐसे करके ऐसे बॉक्स बन के आया। अब इसमें हमारा यहाँ पे येलो कलर चलेगा। इसमें एक बार में एक ही कलर हमारा चलता है। तो अब देखिए हमको ये वाला फंदा स्टार्टिंग का जो येलो है, ये येलो बिनना है और ब्लू वाले को एक हमें बिनना है और इन तीन के बीच का एक फंदा ही हमको बिना बिने सिलाई पे स्लिप कराना है और फिर यहाँ से हमारे पाँच फंदे येलो हो जाएँगे। एक, दो, तीन, चार और ये एक, पाँच। और बीच वाले फंदे को बिना बिने सिलाई पे स्लिप कराना है। फिर यहाँ से हमारे ये पाँच हो जाएँगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच। सिर्फ़ बीच वाले फंदे को अब हमें उतारना है, जो तीन हमारे बीच में ब्लू कलर के हैं, इसमें से बीच वाले फंदे को उतारेंगे, बाकी फंदों को बिनेंगे। पाँच हमको बिनने हैं और एक उतारना है तो ये हमारा, ये हमारी रो ऐसे बन के आती, पूरी हमारी ये ऐसे ब्लॉक बन के आएगा। इसी तरीके से हम ये राइट साइड की रो कंप्लीट करेंगे, पाँच बिनेंगे और एक फंदा इसमें उतारेंगे और उल्टी साइड की भी रो हमारी ये ऐसे ही चलेगी। जो बिने हुए फंदे हैं इनको हमें बिनना है और उतारे वाले फंदे को उतारना है। तो ये सीधी और उल्टी सिलाई ऐसे ही पूरी कंप्लीट करते हैं। ये देखिए इसमें ऐसे हमारा सीधी और उल्टी सिलाई कंप्लीट हुई तो ये ऐसे बन के आता है। ये हमारी यहाँ पे अब हाफ़ बिनाई का पैटर्न कंप्लीट हुआ है। अब इसके ऊपर हमारा फिर वही रिपीट होगा। ये हमारा फंदा हम चूँकि अब इसको ब्लू कलर से बिनेंगे तो ये वाला फंदा उतारा जाएगा और तीन हमारे ब्लू होंगे, ये उतारेंगे और ये हमारा ब्लू होगा। ये हमारी आधी बिनाई यहाँ से अब कंप्लीट हुई है। देखिए पहला फंदा उतार लिया और इसके बाद एक, दो और ये तीन बिने इसको उतारा, फिर एक बिना, एक बिना बिने उतार लिया, फिर तीन बिनेंगे, एक, दो और ये तीन, इसको बिना बिने उतारेंगे, फिर ये बिना बिने उतारा और तीन हमारे ये ब्लू हो जाएँगे। इसको बिना बिना सिलाई पे स्लिप कराया, ये वाला बिना इसको उतार लिया और बीच के तीन हमारे ब्लू हो जाएँगे। देखिए जैसे नीचे बनाया था सेम एज इट इज है, क्योंकि हमारी आधी बिनाई कंप्लीट हो गई, आधी फिर से वही रिपीट होगा। तो ये वाली रो पूरी ऐसे ही कंप्लीट करते हैं राइट साइड की, और उल्टी साइड की भी हमको ऐसे ही बिनना है। बिने हुए फंदों को उल्टा बिनना है और उतारे हुए फंदे को सिलाई पे उतारना है।
ये देखिए, ये ऐसे हमारा बीच में ये ब्लॉक सा बन, बनेगा ऐसे। तीन आ, तीन ये हो जाएँगे हमारे ब्लू, एक येलो, एक ब्लू, एक येलो, तीन ब्लू। जैसे नीचे यहाँ से बनाया था वही हमारा बिनाई रिपीट हो रहा है। तो इसको ऐसे ही कंप्लीट करते हैं, सीधी और उल्टी सिलाई। ये देखिए हमारा ऐसे कंप्लीट हुआ, ये सीधी सिलाई और उल्टी सिलाई हमारा पूरा बिन के ऐसे आया, फिर नीचे का हमारा वही ब्लॉक कंप्लीट हुआ। अब इसमें हमें येलो कलर से बिनना है तो हमारे फिर वही रिपीट होगा, पाँच येलो होंगे, एक उतार लेंगे और पाँच येलो होंगे। जैसा हमारा ये लास्ट लाइन स्टार्ट किया था फ़र्स्ट रो, वैसे ही हमारा यहाँ पे स्टार्ट होगा। ये हमारे बिनाई का आखिरी रो है। तो यहाँ पे हमको जैसे स्टार्ट किया था बिनाई वैसे ही अब यहाँ पे हमारी बिनाई खत्म हो रही है। तो यहाँ पे अब हमारे पाँच हमारे येलो हो जाएँगे, एक बिना बिना सिलाई पे स्लिप कराना है और पाँच हमको येलो फंदे बिनने हैं। इस ऊन, इस बिनाई में सबसे अच्छी बात है कि इसमें हमारा एक सिलाई पे एक ही कलर चलता है, तो पीछे ऊन में गैपिंग भी नहीं रहती है और बनाने में भी बहुत इजी रहता है। देखने में तो हमारा बिनाई अट्रैक्टिव है ही और साथ में बनाने में भी बहुत इजी पड़ता है। तो ये बिनाई हमारी इस वाले रो में पाँच हमारे येलो बिने जाएँगे और एक फंदा हमें बिना बिने सिलाई पे स्लिप कराना है। और उल्टी साइड भी ऐसे ही होगा, पाँच हमारे जो बिने हुए फंदे हैं इनको उल्टे बिनने हैं और बिना बिने फंदों को सिलाई पे स्लिप कराना है। इसमें आप कितने भी कलर को यूज कर सकते हैं या दो कलर से भी बना सकते हैं, ये आपकी मर्जी पे डिपेंड करता है। अगर आपके पास वेस्टेज ऊन ज़्यादा है तो आप हर ब्लॉक को अलग अलग कलर से भी इसमें बना के डाल सकते हैं। ये रो और उल्टी रो पूरी ऐसे ही कंप्लीट करते हैं। ये देखिए पूरा हमारा ब्लॉक ऐसे ऐसे बन के आएगा। ये देखिए पूरा हमारा ये ऐसे कंप्लीट होके आया और अब यहाँ से हमको ये कंप्लीट पूरी बिनाई हमारी कंप्लीट हो गई है। और अब जो हम बिनेंगे तो पूरी रो हमारी ये ब्लू कलर से जाएगी, सीधी साइड और उल्टी साइड दोनों साइड से हमको ब्लू बिनना है। इसमें चार सिलाइयां हम ब्लू की कंप्लीट करेंगे, उसके बाद फिर हमारा ये पैटर्न यहाँ से ऐसे ही रिपीट होगा। तो इसमें जो चार सिलाइयां मैंने ब्लू की कलर करी हैं, ये आप चार भी रख सकते हैं या छह रख सकते हैं, आपकी मर्जी पे डिपेंड करता है कि बीच का डिस्टेंस आप कितना रखना चाहते हैं। अगर आपको ज़्यादा डिस्टेंस चाहिए तो आप इसको ज़्यादा गैपिंग पे भी बना सकते हैं। मैंने इसमें जो बिनाई डाली है चार चार सिलाइयों के गैपिंग पे डाली है, तो इसमें चार हम राइट सीधी बिनेंगे और चार दो मतलब ये राइट साइड एक सीधी हो गई, एक उल्टी, एक सीधी और एक उल्टी, इस तरह टोटल चार सिलाइयां, दो सीधी दो उल्टी बिनने के बाद हम पैटर्न को रिपीट, मैंने इसमें रिपीट किया है। तो इसी तरीके से ये हमारा पूरा बिनाई कंप्लीट होता है और इसका जो फाइनल लुक है वो इस तरीके से दिखने दिख, दिखने लगता है। देखिए ऐसे पूरा हमारा बन के आ गया।
ये पूरा हमारा पैटर्न नीचे से वही रिपीट होते हुए आया तो हमारा ये ऐसे ब्लॉक में पड़ के ये ऐसे बन के कंप्लीट हुआ। ये देखिए, जब हम इस बिनाई को डालेंगे तो इसमें प्लेन सिलाइयाँ बिनने के बाद फिर हमारा पैटर्न इसको रिपीट करते हुए इसको ऐसे ही ऊपर तक बिनेंगे। इसको हम यहाँ से भी और ऊपर बिनेंगे, ऐसे ही ब्लॉक बार बार मैंने अभी येलो डाला, फिर ब्लैक, फिर रेड, इसी तरह अल्टरनेट कलर को नीचे से रिपीट करते हुए इसको पूरा ऊपर तक कंप्लीट करते हैं। ये देखिए इसको मैंने ऐसे पूरा डिज़ाइन डालते हुए कंप्लीट किया। अल्टरनेट डिज़ाइन जो मैंने नीचे से स्टार्ट करी उसी को डाला और ये हमारा जो बनके आया है तो इसकी लेंथ हमारी आई है। बॉर्डर से अगर इसको हम ऐसे रख के नापते हैं तो ये मेरा चौदह इंच का यहाँ तक हुआ है, ये चौदह इंच का हुआ है। और इसके बाद अब यहाँ से हम इसमें बाजू का शेप करेंगे। तो ये डिज़ाइन तो जैसे पड़ी है वैसे ही पड़ी है, डिज़ाइन हमारी चलती रहेगी और बाजू का शेप भी होगा। तो बाजू घटाने के लिए सबसे पहले ये उल्टी सिलाई है, फ़र्स्ट रो इधर से घटा रहे हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे हम घटाएँगे एक, दो और ये तीन। पहली बार में तीन फंदे घटाए, उसके बाद नेक्स्ट सिलाई पे आके दो फंदे घटेंगे और फिर एक, तीन दो एक से इसमें हमारा बाजू का शेप होगा। उसके बाद इसमें ऊपर का पोर्शन लगभग दो से तीन इंचेस का ऐसे ही बिनेंगे। उसके बाद इसमें चूँकि राउंड गला है तो गले का शेप करेंगे। बिनाई, उल्टी सिलाई में जो बिनाई के अकॉर्डिंग जो फंदे हमारे जैसे हैं वैसे ही बिने जाएँगे। पहली सिलाई उल्टी साइड से कटाई है तो उल्टे फंदे रहे हमारे, और अब इस साइड पे आके फ़र्स्ट हमारा इस साइड पे आके फिर घटाएँगे। तीन फंदे इधर घटाएँगे, लौट के आएँगे उल्टी सिलाई पे, यहाँ पे दो घटाएँगे, सीधी सिलाई पे दो घटाएँगे और फिर एक फंदा यहाँ पे घटेगा। तो ऑलरेडी मैं फंदों को घटाना कैसे है, ज़्यादातर sweater में पूरा मेज़रमेंट मैं दिखा चुकी हूँ कि हर सिलाई पे कैसे घटाना है, इसलिए इसमें बस एक बार बता दिया। अब तीन दो एक घटाने के बाद गले का ऊपर बिनने के बाद गले तक, गले के पोर्शन को जब घटाया जाएगा वहाँ तक इसको कंप्लीट करके गला घटाना मैं पूरा आपको बताऊँगी। तो बाजू का शेप तीन दो एक से करने के बाद ऊपर लगभग दो से तीन इंच कंप्लीट करते हैं इसको।
ये देखिए इसकी स्लीव घटाने के बाद ये हमारा इतना पोर्शन बन के कंप्लीट हुआ है। ये हमारा यहाँ से जहाँ से ब्लैक ऊन था, यहाँ से हमने स्लीव घटाई है इसकी। तो ये हमारा ऐसे लगभग दो इंच का कंप्लीट हुआ है। और अब यहाँ से हमको इसमें गला घटाना है, चूँकि गोल गला हमें घटाना है, इसलिए हम एक ही साथ सारे फंदों को लगभग घटाएँगे। तो यहाँ से स्टार्टिंग से मैंने यहाँ तक 28 फंदे इसमें बिन लिए हैं और अब यहाँ के 10 फंदे इकट्ठे एक साथ बंद करेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह और ये हो गया बारह। तो हमारे टोटल इस साइड पे फंदे देखिए, इधर भी बराबर बचने चाहिए। दो, चार, छ, आठ, दस, चौदह, सोलह, अठारह, बीस, बाईस, चौबीस, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस। अब ये हमारे दोनों साइड पे अट्ठाईस अट्ठाईस फंदे बचे हैं और बीच के ये हमारे बारह फंदे एक साथ घट गए। और अब इधर ये सिलाई फंदे घटाने के बाद यहाँ पे जैसे डिज़ाइन बना रहे हैं, उसी तरीके से इधर इसको बिन के कंप्लीट करते हैं। ये हमारे डिज़ाइन के अकॉर्डिंग फंदे चलेंगे और फिर अब आ, हमको शोल्डर पे इसमें हमें 20 फंदे रखने हैं। बाकी के फंदे हम तीन दो दो एक करके कंप्लीट करते हैं इसका एक साइड का गला। तो ये आ, राइट साइड जैसे बनाया है वैसे ही इस साइड का ये सीधी सिलाई हमारी चल रही है। डिज़ाइन के अकॉर्डिंग एक बिना एक उतारा एक दो तीन बीच की बिन ली उतार लिया बिना उतारा और ये बिन लिया फंदा। अब उल्टी सिलाई जो फंदा हमारा जैसा है जैसी बिनाई चल रही है ऐसे ही बिन के कंप्लीट करते हैं। ये उल्टी सिलाई पूरी कंप्लीट करी। अब यहाँ पे लास्ट का एक फंदा मैंने नहीं बिना है ऐसे बिना बिने सिलाई पे ले लिया है। अब इसमें हमारा देखिए यहाँ पे अब हम घटाएँगे इसमें तीन फंदे।
एक, दो, और ये तीन फंदे हमारे घट गए और बाकी फंदे इस साइड पे हमारे डिज़ाइन के हिसाब से चलेंगे। ये हमारे तीन के बाद दो घटाएँगे, फिर दो और नेक्स्ट सिलाई पे एक फंदा। इस तरीके से हमारे इसमें सारे फंदों का शेप हो जाएगा गले का। चार और एक पाँच, बीच का फंदा उतार लिया। लास्ट के सारे फंदे येलो रहेंगे। ये उल्टी रो ऐसे ही कंप्लीट करते हैं। ये देखिए सीधी सिलाई पे आने पे अब यहाँ पे हमको दो फंदे घटाने हैं। एक और ये हमारा हो गया दो। बाकी के फंदे हमारे यहाँ पे डिज़ाइन के हिसाब से चलेंगे। ये डिज़ाइन पूरा आ, सब पूरा ऊपर से नीचे तक सारे स्वेटर्स में ऐसे ही पड़ेगा, जैसे नीचे डाला है ऐसे ही पूरा डिज़ाइन हमारा ये कंप्लीट होगा। अब इसमें उल्टी सिलाई हमारी ऐसे रहेगी, जैसे जो फंदा जैसा है वैसा ही रहेगा। फिर यहाँ पे एक बार दो घटाएँगे और एक, इस तरीके से एक बार जहाँ पे सीधी सिलाई पे आएँगे दो घटाएँगे, फिर सीधी सिलाई पे आएँगे तो फिर एक घटाएँगे। ये हमारी सीधी सिलाई आ गई और येलो से हमें बिनते हुए दो फंदे घटाने हैं, एक और ये दो।
अब इसके बाद एक फंदा और घटा, घटाएँगे और शोल्डर पे हमारे ये 20 फंदे बचेंगे और इन्हीं से हम इसको शोल्डर को फिर इन 20 फंदों से ऊपर कंप्लीट करेंगे। बाजू से लेके इसका शेप नियर अबाउट पाँच इंच का हमारा होना चाहिए। इतना लंबा कंप्लीट करके इसको गला हमारा सब कंप्लीट हो जाएगा। ये हमारा हो गया पूरा। ये देखिए अभी शोल्डर पे हमारे यहाँ पे 21 फंदे हैं। आप सीधी सिलाई पे आके एक फंदा घटाएँगे, फिर इन्हीं 20 फंदों से ऊपर यहाँ से ना, नापेंगे, लगभग पाँच इंच तक इसको ऊपर कंप्लीट करते हैं। इसको एक फंदा घटा, सीधी सिलाई पे एक फंदा घटाएँगे, फिर इसको पूरा ऊपर तक ऐसे ही डिज़ाइन बनाते हुए बनाते हैं। तो एक साइड का हमारा ये शोल्डर कंप्लीट होगा। और इस साइड पे भी देखिए हमें कुछ नहीं करना है। इस साइड पे हमारा जैसे हमने यहाँ पे इकट्ठे फंदे हमारे सारे घट गए हैं और यहाँ भी हमको 20 फंदे रखने हैं शोल्डर पे तो तीन, दो दो, एक। जैसे मैंने इस साइड पे घटाया है, तीन, दो दो, एक, वैसे ही हमें यहाँ पे तीन, दो दो, एक घटा के बाकी के बीस फंदे बचा के शोल्डर पूरा इसका ऐसे ही कंप्लीट करना है। ये देखिए पूरा इसको ऐसे बिनते हुए आए और ये आ, गले का पूरा शेप हमारा ऐसे कंप्लीट हो गया। और इसमें हमारी जो बाजू की शेप ये ऐसे बन के आया है। ये हमारा टोटल हुआ है। यहाँ से अगर हम नापते हैं, ऐसे रख के अगर इसको हम नापते हैं तो ये हमारा नियर अबाउट छह इंच से जरा सा दो पॉइंट छह इंच से इतना है। दो सूत इसमें जो है वो ज़्यादा है। तो आ, इसको जिस तरह से इस, इधर कंप्लीट किया उसी तरीके से ये मेरा दूसरा साइड भी इसमें बन के आया है और शोल्डर पर इस साइड पे भी दो चार छ आठ दस बारह चौदह सोलह अठारह बीस। बीस फंदे इस शोल्डर पे भी है और बीस हमारे इस शोल्डर पे भी है। ये पूरा हमारा फ्रंट का पार्ट तैयार हुआ और इसका जो बैक पार्ट है वो मैंने बिल्कुल प्लेन ब्लैक कलर में बनाया हुआ है। ये ऐसे, क्योंकि इसमें ब्लैक बॉर्डर है, ब्लैक सा डिज़ाइन है और इसका भी शोल्डर जितना है उतना ही इसका मेरा फ्रंट का है, उतना ही बैक का हो गया। अब इन इसको शोल्डर्स को इसमें ऐसे अटैच कराएँगे। तो ये मेरा इस साइड से हम सिलाई को डालते हैं। ये उल्टे हमारी इस साइड पे ऊन है, हमने सिलाई चेंज करने के लिए ऐसे कर रखा है। सिलाई को इधर से लगा के ये वाला शोल्डर इसमें अटैच कराती हूँ अभी मैं। ये मैंने ऐसे सिलाई पे ले लिए तो हमारे दोनों, देखिए ऐसे सिलाई पे हम ज्वाइंट कराएँगे शोल्डर्स को, आगे का फंदा और पीछे का फंदा। तो नॉर्मली शोल्डर जोड़ना मैंने हर sweater में बताया हुआ है तो इसमें भी एक साइड का ऐसे ही अटैच कराते हैं।
देखिए, सबसे पहले एक फंदा बैक साइड से लेंगे और एक ये फ्रंट वाले पार्ट से लेंगे और दोनों को पकड़ के एक साथ ऐसे दो फंदों का एक कर, कर दिया तो हमारा ये शोल्डर इसमें ऐसे अटैच होता है। फिर पीछे का फंदा लिया, आगे का फंदा लिया, दोनों को एक करा ऐसे और इस वाले फंदे को राइट हैंड वाली सिलाई पे जो पीछे का फंदा है इसको ऐसे उतार दिया। इसी तरीके से इसमें हर एक फंदे को ऐसे बिनते हुए उतारेंगे और पीछे वाले फंदे को इसके ऊपर से ऐसे निकाल देंगे तो दोनों फंदे हमारे एक दोनों शोल्डर आपस में ऐसे अटैच हो जाएँगे। इसी तरीके से दोनों साइड के शोल्डर्स को हमें पहले इस साइड का शोल्डर जब जुड़ जाएगा तो इसमें गला और गले के फंदे इसमें उठाएँगे और गला कंप्लीट होने के बाद फिर इसमें हमें बाजू बनाना है। तो ये आ, सारे फंदों को इसी तरीके से इन शोल्डर्स को अटैच कराते हैं। पहले पीछे का फंदा फिर आगे का फंदा, दोनों फंदों को आगे से उल्टा बिना और जो हमारे सिलाई पे दो फंदे हैं तो पीछे वाले फंदे को आगे निकाल के उतार दिया। ये पूरे हमारे एक साइड का शोल्डर इसमें अटैच हुआ और लास्ट वाले फंदे में ऐसे ऊन निकाल के ऐसे ज्वाइन कर दिया। ये देखिए हमारा ये वाला शोल्डर इसमें ऐसे अटैच हो गया। अब इसमें यहाँ से हमें फंदे उठाने हैं। यहाँ से फंदा उठाना स्टार्ट करेंगे और पूरे इस गले तक उठाएँगे। तो ये इस साइड में जो हमारे ये बीस फंदे शोल्डर पे रहेंगे, इनको छोड़ देंगे और पीछे के फंदों को भी हम बॉर्डर, पीछे के फंदों से भी हम बॉर्डर बनाएँगे। सिर्फ़ जितने शोल्डर पे फंदे उतने ही हमको छोड़ने हैं, बाकी पीछे जो भी फंदे बीच में आते हैं उनसे हमारा ये बॉर्डर बन जाता है। तो यहाँ से फंदे उठाने के लिए हमें नेक्स्ट बॉल लगानी है, ब्लैक कलर का बॉर्डर बनाना है। ऐसे एक सिलाई से ऐसे करते हुए पूरे ऐसे एक एक फंदे पास पास इसमें उठाते हुए चले जाएँगे और लास्ट तक ऐसे ही फंदे हमको उठाने हैं। देखते हैं उठाने के बाद कुल फंदे कितने होते हैं, उस हिसाब से फिर इसकी काउंटिंग करते हैं। तो ये पूरे फंदे एक एक उठाते हैं यहाँ से। ये देखिए पूरे फंदे इसमें मैंने उठा लिए। तो यहाँ जहाँ से फंदे उठाए हैं फ्रंट पार्ट से लेके स्टार्टिंग से लेके एंड तक हमारे सिलाई पे 46 फंदे मैंने इसमें उठाए हैं और इन्हीं 46 फंदों से इसका बॉर्डर बनाएँगे। बॉर्डर हमारा उल्टा उल्टा बनेगा, तो दोनों साइड से इसमें उल्टा ही बिनते हुए इसको बनाना है। ऐसे ऐसे इसको उल्टा बिनते हुए पूरा बॉर्डर इसका ऐसे कंप्लीट करेंगे। तो ये इसका बॉर्डर ऐसे ही पूरा कंप्लीट करते हैं। लगभग पाँच से छह सिलाइयों का बॉर्डर, पाँच से छह सिलाइयों मीन्स आठ से दस सिलाइयां, जैसे पाँच हमारी उल्टी रो इसमें दिखाई पड़ने लगे, उतना हम इसका बॉर्डर बिन के कंप्लीट करते हैं। ये देखिए पूरा इसका बॉर्डर ऐसे मैंने बिना, इसमें मैंने आठ सिलाइयां बिनी है। तो देखिए दिख रहा होगा थोड़ा सा ब्लैक कलर है तो दिखने में दिक्कत है। चार मेरे उल्टी रोज दिखाई पड़ रही हैं इसमें। और अब ये सीधी साइड पे आने पे यहाँ से फंदे इसके हमें बंद करने हैं। देखिए पीछे का मैंने इतना पोर्शन नॉर्मली जैसे बंद होता है वैसे बंद कर रखा है। और ये देखिए जब भी इस गले को आप बंद करेंगे तो देखिए जब गले को आप ऐसे देखेंगे तो यहाँ से ये गोल शेप होता है। जो ये मेरा गोल शेप है वहां पे आके हमको थोड़ा सा फंदा जब हम ऐसे बंद करेंगे, वैसे तो हम नॉर्मली दो फंदों का एक करते हैं, जैसे ये दो फंदों का एक किया, नॉर्मली गला हमारा बंद करने का यही तरीका है। मगर जहां पे हमारा ये शेप आता है, जहां से राउंड शेप हमारा होता है, वहां पे हम दो की जगह तीन फंदे एक साथ बंद करते हैं। तो देखिए मैं थोड़ा सा एक साइड में आपको बना के बताती हूँ, तो उसका शेप परफेक्ट फिर पता चल जाएगा तो दूसरी साइड का उसी हिसाब से अपने आप से बना, बन जाएगा। ये देखिए यहाँ से ऐसे चल रहा है तो अभी हमारा सीधा है। यहाँ से हमारा ये राउंड शेप हुआ है। तो ये आपको थोड़ा अपने माइंड के हिसाब से देखना पड़ेगा कि कैसे बनाना है। तो राउंड शेप आप इसमें अपने गले के अकॉर्डिंग देखिए। तो अभी इसमें ऐसे बनाया। जहाँ से मेरा येलो कलर आया है, वहाँ से इसमें शेप नीचे का पता चलता है। ये देखिए, अब यहाँ पे चूँकि ये देखिए, यहाँ पे हमारा ये ऐसे शेप है तो यहाँ पे हम देखिए फंदों को जो बंद करेंगे तो अभी तक दो फंदे बंद कर रहे थे और ये यहाँ पे कॉर्नर पे आके ये तीन फंदे एक साथ बंद किए। ऐसे। फिर दो बंद किए और फिर एक बार ये तीन फंदे बंद कर दिए। तो इससे हमारा जो ये शेप होता है यहाँ पे, ये वाला, ये शेप जो बन के आता है, ये देखिए परफेक्ट आता है। और फिर इतने फंदे फिर नॉर्मल बंद बंद करेंगे और फिर इसी तरीके से कॉर्नर्स पे फिर दो बार दो की जगह तीन फंदे घटा देंगे तो हमारा गला ये बहुत सुंदर बन के आ जाता है। शेप इसका बहुत सुंदर बन के आता है। बाकी तो नॉर्मली फंदे जैसे गले में हम बंद करते हैं, वैसे ही हमको बंद करने हैं। इसमें हमारा जो बंद करना है, वो यहाँ पे आके हमें हमें फंदे जो है इसमें यहाँ पे आके ऐसे आप देखेंगे तो ये पता चलेगा यहाँ पे हमारा शेप है। तो वहाँ तक इसको नॉर्मल उतारते हैं दो दो फंदे करके और कॉर्नर पे फिर वो तीन फंदे बंद कर देंगे। ये देखिए इस साइड का गला देखिए दिख रहा है, ऐसे शानदार बन के आया है। इसी तरीके से यहाँ पर भी करके इसको पूरा कंप्लीट करते हैं। ये देखिए पूरा मैंने ऐसे लास्ट में, लास्ट तक गला इसमें बंद किया और ये ये गला बंद हुआ। देखिए कितना सुंदर इसका शेप आया हुआ है। ये देखिए ऐसे इसका, इस पे रख के दिखाऊँ मैं। ये देखिए, ये हमारा गला ऐसे एकदम बन के आया है। पूरा कंप्लीट होने पे ऐसे दिखता है। अब गला बनने के बाद इसमें जो इस साइड का शोल्डर है, इसको फिर से हमको वैसे ही जोड़ना है जैसे यहाँ का जोड़ा है और फिर यहाँ से बाजू के फंदे उठाने हैं। तो इसको जोड़ने के बाद इसमें बाजू के फंदों को उठाते हैं। जैसे मैंने उस साइड का शोल्डर जोड़ा था, उसी तरीके से हमें यहाँ का भी शोल्डर जोड़ना है।
देखिए शोल्डर यहाँ से जोड़ना तो है ही, साथ में जो हमारी पट्टी है ये कंप्लीट हो गई है तो इसको पहले इतना सिल लेते हैं पट्टी को, उसी ऊन से हमारा ये गला भी जुड़ जाएगा। तो पहले इतनी पट्टी को सिलते हैं ऐसे, ये, और हमारा ये पट्टी ऐसे बंद हो गया। और अब इसी ऊन से इस गले को पूरा सिल के सॉरी दोनों फंदों को जैसे दोनों सिलाइयों में भी इस साइड के फंदों के मैंने उतारा है, जो ज्वाइंट करे हैं शोल्डर, उसी तरीके से ये वाले शोल्डर्स भी ज्वाइंट करेंगे। ऐसे ऐसे। एक पीछे से फंदा लेते हैं, एक आगे वाली सिलाई का फंदा लेके दोनों को उल्टा बिन के उतारते हैं और ये जो दो फंदे बिन के आते हैं इसमें से एक फंदे को उतार देते हैं। ये देखिए पूरा गला हमारा बन के ऐसे आया और दोनों शोल्डर्स हमारे ऐसे अटैच हो गए। अब यहाँ से हम इसकी स्लीव्स के लिए फंदे उठाएँगे, जैसे गले के लिए उठाया था उसी तरीके से इसमें स्लीव का फंदा उठाते हैं। ये इसमें आ, मैंने बाजू में ये 72 फंदे पूरे उठाए हैं। 36 हमारे आ, एक पार्ट में है, जैसे आगे के पार्ट्स यहाँ से यहाँ तक 36 फंदे हुए और फिर ये बैक पार्ट में 36 फंदे हुए, तो टोटल ये हमारे एक स्लीव में 72 फंदे हुए हैं और इन 72 फंदों से इसका हम बॉर्डर बनाएँगे। तो इसका बॉर्डर भी जैसे गले का बॉर्डर बना है उसी तरीके से नॉर्मल उल्टा उल्टा बिनना है। आठ सिलाइयों का बॉर्डर होगा, ऐसे राइट साइड से भी उल्टा और उल्टी साइड से भी उल्टा, दोनों साइड से उल्टा बनाते हुए हमको इसका बॉर्डर कंप्लीट करना है। तो ये जैसे गले में आठ सिलाइयां हैं, मतलब चार हमारी उल्टी रो इसमें दिखनी चाहिए, इसी तरीके से इसको कंप्लीट करते हैं। ये देखिए पूरा बॉर्डर मेरा कंप्लीट हुआ और इसमें ऐसे ये चार उल्टी रो यहाँ पे दिख रही हैं, तो ये मेरा आठ सिलाइयों का बॉर्डर हुआ। और, और अब यहाँ से हमें सारे फंदे इसके बंद करने हैं, जैसे गले के फंदे बंद किए थे उसी तरीके से ये पूरे फंदों को बंद करेंगे। तो ये हमारा बाजू का बॉर्डर एक साइड का तैयार हो जाएगा। इसी तरीके से इसकी सेकंड बाजू भी उठाएँगे फंदे, 72 फंदे उठा के उसको भी इसी तरीके से कंप्लीट करके दोनों बाजुएं इसमें कंप्लीट हो जाएँगी हमारी। तब देखिए सारे फंदों को बंद करेंगे। ये देखिए ऐसे बंद होने पे हमारा दिखने लगेगा।
ये देखिए हमारे पूरे फंदे मैंने इसमें बंद कर रहे ऐसे। यहीं से ऊन को कट करेंगे। ऊन को थोड़ा एक्स्ट्रा ही रख लेंगे क्योंकि इसी ऊन से इसमें हमें सिलाई भी करनी है साइड की। और ये हमारी पूरी बाजू ऐसे इसमें बनके कंप्लीट हुई। ये देखिए हमारी ये बाजू ऐसे बन गई। और यहीं से अब ये वाले पोर्शन को इसमें यहाँ से लेके यहाँ तक बॉर्डर तक इसमें सिलाई करेंगे इसको। देखिए ये sweater पूरा मेरा ऐसे गला और स्लीव्स कंप्लीट हुई, ये मेरा पूरा बन के तैयार हुआ। और इसकी जो लंबाई हमारी आई है तो टोटल इसकी लंबा, हमारा ये जो लंबा है sweater, ये हमारा 20 इंच का लंबा, फुल लेंथ जो हमारी शोल्डर से लेके नीचे तक है 20 इंच है। और इसकी चौड़ाई हमारी है, ऐसे नापेंगे तो 14 इंच का है। तो ये आ, sweater पूरा जब कंप्लीट होता है तो फाइनल ऐसे दिखता है और ये बच्चे को बड़े आराम से आएगा। तो फ्रेंड्स आज का हमारा वीडियो कैसा लगा मुझे उम्मीद है कि पसंद आया होगा। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर दें, बेल आइकन को प्रेस करिए जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम से मिलती रहे। Thank you.